हेलो बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं एसिड बेस और साल्ट का नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है इंडिकेटर। नाम से पता लग रहा है इंडिकेट करना, यानी किसी चीज़ के बारे में पता लगाना। तो इंडिकेटर क्या होते हैं? वो सब्सटेंस होते हैं जो यूज्ड किए जाते हैं एसिड और बेस और न्यूट्रल जो होते हैं उनके बारे में पता लगाने के लिए। तो इंडिकेटर क्या करते हैं बेटा, ये क्या होते हैं एक प्रकार के colour when added a solution. जब एसिड और बेस में इनको डाल दिया जाता है तो ये अलग अलग प्रकार के कलर देते हैं। तो यहाँ पर टू टाइप्स ऑफ इंडिकेटर है, नेचुरल और सिंथेटिक। नेचुरल इंडिकेटर जो प्राकृतिक इंडिकेटर होते हैं, जो प्राकृतिक द्वारा पाए जाते हैं, वो होते हैं नेचुरल इंडिकेटर। जैसे लिटमस पेपर है, टर्मरिक है, चाइना रोज़ है, ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल है नेचुरल इंडिकेटर का। तो वन बाय वन इनको पढ़ते हैं। पहला तो है लिटमस पेपर। नाम से पता लग रहा है कि ये एक प्रकार का पेपर है जो इंडिकेटर है, मोस्ट कॉमनली यूज्ड इंडिकेटर जो ज़्यादातर यूज करते हैं वो लिटमस पेपर होता है बेटा। ये एक्सट्रैक्ट किया जाता है लीचन से, जो एक प्रकार का is available either in the form of ये सॉल्यूशन की फॉर्म में और स्ट्रिप की फॉर्म में, पेपर की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसको आप लिटमस पेपर भी बोल देते हो। लिटमस पेपर जो होते हैं बेटा टू टाइप्स होते हैं, रेड और ब्लू। आपको फिगर में दिखाई दे रहा है रेड और नेक्स्ट है ब्लू। तो blue litmus paper is turned into red, blue litmus paper red हो जाता है जब एसिड की प्रेजेंस होती है, और रेड लिटमस पेपर जो है ब्लू हो जाता है जब बेस पाया जाता है। तो इस एक्टिविटी के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि एसिड बेसिस और न्यूट्रल में, तो इसमें जो मटेरियल हमें रिक्वायर्ड चाहिए बेटा वो क्या है, फ्यू रेड और ब्लू लिटमस स्ट्रिप चाहिए आपको, हाइड्रोक्लोरिक एसिड चाहिए, विनेगर चाहिए, sodium hydroxide, distilled water, calcium hydroxide, dropper और टेस्ट ट्यूब। तो आप क्या लो, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में इन सभी सॉल्यूशंस को आप लोग टेस्ट ट्यूब के अंदर डालो। उसके बाद with the help of a dropper, आप ड्रॉपर की हेल्प से ड्रॉप वाइज ड्रॉप्स क्या डाल सकते हो, ब्लू और रेड जो लिटमस पेपर स्ट्रिप है वो डाल सकते हो और ऑब्जर्व करें। तो आप लोग क्या देखते हो, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और विनेगर है turn blue litmus paper red and show no change in a colour of a red litmus paper. के क्या होता है, जो ब्लू लिटमस पेपर है वो रेड हो जाता है, बस उसके अंदर किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं आता। इसके अलावा जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है वो turn red litmus paper blue, वो क्या कर देते हैं, जो रेड लिटमस पेपर है उसको क्या, कौन सा कलर देते हैं बेटा, ब्लू कलर कर देते हैं। तो show no colour change of a blue litmus paper. तो डिस्टिल्ड वाटर है उनके अंदर किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं आता, वो न्यूट्रल होते हैं। यानी क्या पता लगा जो ऊपर वाली जो एक्टिविटी थी इसमें जो है बेटा आपके जो है हाइड्रोक्लोरिक विनेगर है वो क्या है, एसिड है, और जो ने, नेक्स्ट है वो क्या होता है बेटा, ब्लू कलर आ जाता है तो वो क्या है, बेस है। तो इससे क्या पता लगता है कि जो है आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड वो एसिड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है वो क्या बेस है। उसके अलावा टर्मरिक जो है एक अनदर नेचुरल इंडिकेटर है। टर्मरिक वैसे येलो होती है बेटा, जो टर्मरिक टर्न जब आप जब आप इसके अंदर कोई भी सॉल्यूशन डालते हो, turmeric paper turn into red, red colour आ जाता है जब आप इसको बेस के साथ डालते हो। इसके अलावा टर्मरिक पेपर के अंदर आप ये देख भी सकते हो कि जब भी कभी आपके कपड़ों पर टर्मरिक लग जाती है तो अगर आप उसको पानी से धोते हो या सरफ से धोते हो तो उसका कलर कैसा हो जाता है, रेड कलर हो जाता है जो टर्मरिक का है। तो आप देख सकते हो इस एक्टिविटी के माध्यम से आप लोग क्या लो बेटा, एक टीस्पून टर्मरिक पाउडर लो, वाटर लो और स्ट्रिप ऑफ वाटर। तो आप क्या देखते हो जब आप क्या करते हो, इसमें ऐड करते हो टर्मरिक के अंदर कुछ थोड़ी क्वांटिटी ऑफ वाटर की, आप उसका पेस्ट बनाते हो। जब आप उस पेस्ट को अप्लाई करते हो पेपर पे, पेपर पे ड्राई होने के बाद जो कलर जो है येलो पेपर, तो आपको कैसा कलर दिखाई देता है, तो आप ये जो टर्मरिक इंडिकेटर है it is ready to use. Cut into strip of a of yellow paper thus obtained. तो आपको येलो पेपर जो है आपको उसको छोटे छोटे हिस्सों में काट लें तो वो क्या हो जाएगा बेटा, ये भी आप एक इंडिकेटर की तरह यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे ही बेटा आप लेमन जूस है, ऑरेंज जूस है, विनेगर है, इन सभी का आप क्या करो, टर्मरिक स्ट्रिप के उनके ऊपर डालो तो आप देखो कि उनका कलर कौन कौन सा आता है। इसके अलावा चाइना रोज जो है एक प्रकार का ये भी इंडिकेटर है बेटा, ये जो है make paper indicator. China rose solution give dark pink यानी मेजेंटा कलर ये देता है जब एसिड के साथ रिएक्ट करता है, और येलो ग्रीन कलर ये देता है जब आप इसको बेस के साथ क्या करते हो बेटा, आ, मिलाते हो। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एक्टिविटी के माध्यम से to prepare a natural indicator China rose जो है, चाइना रोज पैलेट्स है, वाटर है, बीकर है, फनल है और फिल्टर पेपर है। तो आप क्या करो, कुछ चाइना रोज लीजिए, आप उनको आप एक बीकर के अंदर डालिए, फुल वाटर है हो जिस बीकर में, इस बीकर को आप लोग क्या करो, now heat, beaker को क्या करना है, हीट करना है। उसके बाद क्या होगा, जो चाइना रोज होगा वो अपना कलर को डिस्चार्ज कर देगा। तो आप लोग क्या कर सकते हो, अब ये फिल्टर क्या हो जाएगा, फिल्टर जो आपको एक्सट्रैक्ट मिला है नीचे तो वो क्या फिल्टर एक्सट्रैक्ट है, अब आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो आप जब इसको शैम्पू में, लेमन जूस में, सोडा वाटर में, विनेगर में, इनके अंदर डाल लो तो आप ये देखें कि इनका इनिशियल कलर क्या था और आपको फाइनल कलर क्या मिला। इसके बाद आता है बेटा सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर जो होते हैं लेबोरेटरी के अंदर तैयार किए जाते हैं बिटवीन एसिड और बेस को पता लगाने के लिए। यहाँ पर दो हैं, फिनोप्थिलीन है और मिथाइलिन ऑरेंज है, ठीक है बेटा। तो फिनोप्थिलीन जो है ये पिंक कलर देता है बेस के साथ और रिमेन कलरलेस रहता है एसिड के साथ। इसके अलावा जो मिथाइलिन ऑरेंज है बेटा, मिथाइलिन ऑरेंज भी एक प्रकार के सिंथेटिक इंडिकेटर है जो लैब के अंदर तैयार किया जाता है। तो ये ऑरेंज कलर देता है एसिड के साथ और येलो कलर देता है बेटा बेस के साथ। Okay, hope you are understood.